उसकी समिक्षा उन पर चर्चा हमें आगे के लिए बहुत उप्योगी हो सकती हैं आज की इस चर्चा में मुझे भी आपसे काफी कुछ जानने का आउसर मिलेगा ग्राउंड रियालिटी क्या है उसको समझने का आउसर मिलेगा आज की चर्चा के निकले पॉइंट्स आपके सुझाव देश को आगे की रणलिक्ति बनाने में अवश्य मदद करेंगी साथियों किसी भी संकर से निपटने के लिए ताइमिंग का बहुत महत्पव होता है सही समय पर लिए गए फैसलों ने देश में कोरोना संकरमन को नियंत्रित करने में बहुत मदद की है बविश में जब कभी भारत की कोरोना के खिलाब लड़ाई का अध्यान होगा तो ये दोर इसलिए भी याद किया जाएगा कि कैसे इस दोरान हमने साथ मिलकर के काम किया कोपरेटिव फैडरिलिजम का सर्वोत्तम उधारन प्रस्तुत किया साथियों जब करोना दुनिया के अनेग देशों में चर्चा का विशव भी नहीं बना था तब भारत ने इससे निपटने के लिए तैयारिया शुरू कर दी थी फैसले लेने शुरू कर दिये थे हमने एक एक भारतिये की जिंदगी को बचाने के लिए दिन रात महनत की है बीते हप्तों में हजारों की संख्या में हमारे भारतिये भाई भेन विदेश से अपने वतन वापिस लोटे हैं बीते हप्तों में लाखों की संख्या में प्रवासी स्रमीक अपने अपने गाउं पहुंचे हैं रेल, रोड, एर, सी, सारे मार्क करीब करीब अब खुल चुके हैं लेकिन इसके बावजूद हमारी इतनी जनसंख्या होने के बावजूद भारत में कोरोना, संक्रमान उस जैसा विनाश्कारी प्रभाव नहीं दिखा पाया जो दुनिया के और देशों में कोरोना ने आफ़त पैदा की हैं दुनिया के बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स, हेल्थ के जानकार, लोकडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुसाचन की, आज भारी चर्चा हो रही है आज भारत में रिकवरी रेट पचास पतितत से उपर चला गया है आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है, जहां कोरोना संकरमीत मरीजों का जीवन बच रहा है कोरोना से किसी की भी मृत्यूं दुखद है हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यूं असहज करने देने वाली है लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्य हो रही है अब अनेख राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं कि भारत कोरोना के इस संकट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है अपनी अर्थववस्ता को तेजी से सम्हाल सकता है साथियों बीते दो हपते के अनुलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबक ये भी दिया है कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें सारे दिशा निर्दोशों को मानते रहे तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवार्य है आवशक है बीना मास्क या फेस कवर के गर से बहार निकलने की अभी कल्पना करना भी सही नहीं है ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाख है उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी इसलिए दोगज की दूरी का हमारा मंत्र हो दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए खुद की सुरक्षा के लिए परिवार की सुरक्षा के लिए विशेशकर गर के बच्चों और बुजरुगों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है अब तक लगभग सारे आफिसेश खुल चुके हैं प्राइवेट सेक्टर में भी लोग आफिस जाने लगे हैं बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है तो इस सारे उपाय ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे थोड़ी सी भी लापरवाई थोड़ी सी भी डिलाई अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा और इतने दिनों की जो तपस्या है उस पर पानी फिर जाएगा हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोक पाएंगे उसका बढ़ना जितना रोक पाएंगे उतना ही हमारी अर्थेववस्ता खुलेगी हमारे दप्तर खुलेंगे मार्केट खुलेंगे ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे साथियों आने वाले दिनों में अलग अलग राज्यों में एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा उससे मिले अनुभव दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुचाएंगे बीते कुछ हप्तों के प्रयासों से हमारी अर्थेववस्ता में ग्रीन सूक्स दिखने लगे हैं पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था वो अब बढ़ना शुरू हुआ है इस साल मई में फर्टिलाइजर की सेल बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है इस बार खरीब की बोहाई बीते साल की अपेक्षा करीब बारा तेरा परसेंट जादा हुई है टू विलर्स का प्रोडक्षन लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब करीब सत्तर प्रतिशक तक पहुँच चुका है रिटेल में डिजिटल पेइमेंट भी लॉकडाउन से पहले की स्तिती में पहुँच चुका है इतना ही नहीं मई में टॉल करेक्षन में बरुत्री होना एकोनोमिक एक्टिविटी में वृद्धी को दिखाता है लगातार तीन महिने तक एक्षपोर्ट में कमी के बात जूर में एक्षपोर्ट फिर से बाउंस बैक करके पिछले साल के प्री कोविर पिरियड में पहुँच गया है यह तमाम संकेत है जो हमें प्रोचाइट कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं साथियों आप एसे अधिकतर राज्यों में एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और MSMEs का हिस्सा बहुत बड़ा है आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टरस के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं MSMEs को सपोर्ट करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिए गए हैं समय बद्द तरीके से MSMEs को बैंक से क्रेडिट दिलाने का प्रयास हो रहा है सो करोर रुपिय तक के टर्न ओवर वाले उद्योगों को 20% अतिरिक क्रेडिट के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्योगों को तेजी से क्रेडिट मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे लोगों को रोजगार दे पाएंगे साथियों हमारे यहाँ जो स्मॉलर फक्टरिज हैं उन्हें गाइडन्स की हैंडोल्डिंग की बड़ी जरूरत है मुझे पता है आपके नेत्रुतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है ट्रेड और इंडस्ट्री अपनी पुरानी रफ्तार पकड़ सकें इसके लिए वैल्यू चेंज पर भी हमें मिलकर काम करना होगा राज्यों में जहां कहीं पी स्पेसिफिक एकनोमिक एक्टिविटी पॉइंट्स हैं वहाँ 2400 घंटे काम हो सामानों की लोडिंग अलोडिंग तेजी से हो एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्क अपना हो तो एकनोमिक एक्टिविटी और तेजी से बढ़ेगी साथ्यों किसान के उत्पात की मार्केटिंग के ख्षेत्र में हाल में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा इससे किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे उनकी आय बढ़ेगी और खराब मौसम के कारण स्टोरेज के अभाव के कारण उनको जो नुक्सान होता था उसे भी हम कम पर कर पाएंगे जब किसान की आय बढ़ेगी तो मनिश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्थिवस्ता की गती भी बढ़ेगी विशेशत तोर पर नौर्थी सोर हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होटी कल्चर इसके लिए अनेक अउसर बनने वाले हैं और्गेनिक प्रोडक्स हो बांबू प्रोडक्स हो दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो उनके लिए नए मार्केट का दवार खुलने वारा है लोकल प्रोडक्स के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीती की गोशना की गई है उसका भी लाप हर राज्य को होगा इसके लिए जरूरी है कि हम हर ब्लॉक हर जीले में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करें जिनकी प्रोसेसिंग या मार्केटिंग करके एक बहतर प्रोडक्स हम देश और दुनिया के बाज़ार में उतार सकते हैं साथियों बीते दिनों आत्म निर्भर्द भारत अभियान के तहट जितनी भी गोच्णाय की गई है वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है इस प्रिष्ट भूमी में कोरोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाब है जो तयारिया है वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुक हूँ और मुझे पक्का विश्वास है कि अनुभव के आधार पर आपकी जो बाते आएगी वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी मैं ग्रमंत्रीजी से आगर करता हूँ कि वे आगे की चर्चा का संचालन करे